इस्टूरेंट्स यह हमें एक समकॉर्ण त्रिबूज दिया है जिसमें एक कॉर्ण 90 डिग्री है और इसका हमें छेतरफल ग्याद करना है तो समकॉर्ण त्रिबूज का छेतरफल होता है एक बटे दो इंटू यह आधार इंटू उन्चाई यदि हमें इस समकॉर्ण त्रिबूज में इसका आधार दस मीटर और उन्चाई पांच मीटर दे रखी है तो इसका छेतरफल हो जाएगा छेतरफल बराबर यह सुत्र लगाएगा हम एक बटे दो अधार दस मीटर उन्चाई पांच मीटर दो से इसको दस को काटोगे तो पांच तो यह हो जाएगा पांच इंडू पांच 25 मीटर स्क्वार ये इसका चेत्रफल आएगा